तो हे गाईज कैसे हो आप सब and welcome back to another interesting news वीडियो पर लिए अपडेट निकल कराती है टीम हाइडरा के डिस बैंड के रिलेटर तो प्रिवेस वीडियो में हमने देखा था जहापर डाइनमो के लाइव आने के बाद में अलफा क्लैशर भी अपने चैनल पर बाकी तीन मेंबर्स एंपरर बिटी एन आयूश के साथ में लाइव आये थे जहाँ पर उन्होंने डाइनमो की सब चीज का रिपलाई किया था एंड वो सब कुछ मैंने ये वीडियो में कवर कर दिया है इन ही चैनल में से एक मेंबर है आयूश जो की उस स्ट्रीम पर अपना पॉइंट ओ व्यू नहीं रख पाये थे जिसके बाद काफी सारे लोग आयूश को जाकर बोल रहे थे कि भाई हाईडरा इस एन इमोशन आप हाईडरा को मच छोड़ो तो वो सबके रिलेडिड एंच साथ ही में उन्होंने रिवील किया कि हाईडरा बूटकेम पर एक्चुल प्रोब्लम क्या चल रही थी इस पर इग्जेक्ली उन्होंने कुछ ये कहा लेकिन यहां पर घर भी है और वो हम लोग लिए वर्फिस भी है समझ रो उससे हमारा घर चल रहा है उस लोग यह भी सोच रहे थे कि भाई उसने सदेन डिसिजन नहीं लिया है अब तुमको भी बताए कि डाइनो खुद अपने मूँसे कहते है कि उनको बहुत साथ इस जिरए अब सबस्क्राइब को बन तो सबस्क्राइब करने समय सब्सक्राइब करने सब sed minute साथ-ाठ महीने में इनफ है वो गलती को सुधारने के लिए बट अगर साथ-ाठ महीने में भी वो गलती नहीं सुधार रही है तो फिर वहाँ पर भाई ये स्टेप्स लेने पड़ जाते है और गईस नेक्स अब्डेट निकल कराती है गोड लाइक नियो के रिलेटेड तो उन पर एक यूट्यूबर ने केस कर दिया है बाई दा नेम हार्ड स्कॉप तो वो केस उन्होंने क्यों किया है उसका रिजन देते हैं उन्होंने बताया कि कुछ तैम पहले नियो ने किसी बंदे के 5000 रुपीज ले लिये थे जो कि उन्होंने वापस नहीं किये थे और उसके बाद उसमेंबर ने हार्ड स्कॉप को इसके रिलेटेड को टैट किया था जिसके बाद हार्ड स्कॉप ने इसके उपर एक वीडियो बनाई थी केस चल रहा है नियो के उपर और मेरा जो मैंने नियो के उपर केस करा हुआ था 17 फैब को डेट थी तो नियो के उपर मैंने केस ये किया है कि भाई उसने मुझे गालिया दी उसने मुझे थ्रेटन करा मेरे घरवालों के उपर कमेंट करा मेरी मा को लेकर कमेंट करा मेरे father को लेकर comment करा तो बहुत सारी चीज़ें है अब legal language तो मैं उतना नहीं बता पूँगा मैं दिखाऊँगा आपको कि कौन-कौन से उस पे हमने करा हुआ है और बाकी court जो decide करता है क्या decide करता है नहीं करता है यह completely court के उपर है ठीक है नियो भी आया था गवाही नहीं अभी तक तो नहीं आया है लेकिन आयेगा तो मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगा और वो कब आयेगा वो भी बताऊंगा अभी ठीक है तो उसने पैसे वापिस कर दिया लेकिन कुछ भी नहीं बोलता तो भी चलता था ठीक है लेकिन उसने बोला कि मेरे पर फेक वीडियो बनाई है और स्कैमर मुझे बोल रहा है पांच सेथार का मैं स्कैम करूंगा क्या और भर भर के गालिया वालिया दी तो मतलब इमेज यह तो इसके मुझे लगा कि इस बात का एक एक जामपल सेट करना जरूरी है कि तो चीज नहीं होनी चाहिए तो इसके वाज़े से मैंने केस किया कि सच्चाई भी सब के सामने आ जाएगी क्योंकि अगर कोट केस है तो ओविसली वह मुझे पुछेंगे कि क्या हुआ तो मैं ब पुझेंगे कि तुमने क्यों बोला भाई नहीं हो को स्कैमर तो फिर मैं बताऊंगा कि भाईया जी ऐसा है कि इसने स्कैम करा था तो फिर कोट बोलेगी कि स्कैम करा था कि नहीं करा था यहीं पे मुद्दा आ जाएगा जब यहां पे मुद्दा आ जाएगा तो फिर नमबर वन व्लोगर है सोर ओव जोसी व्लोग फिर चाहे आप देख लो डेली व्यूज में नमबर ओव सब्सक्राइबर्स में या फिर चैनल पर टोटल व्यूज में हर किसी को एक उनकी इंकम जानने की एक्साइटमेंट तो रहती होगी यह चीज सोर ओ जोसी से गलती से तो गाइस यह इंकम है उनके चैनल पर लास्ट ट्वंटी एट डेज की 98,510 डॉलर्स जिसको अगर हम इंडियन रूपीज में कनवर्ट करें तो वह यह होता है 81,53,230 रूपीज अगर हम इसको 12 से मल्टिप्लाइ करके देखे कि पूरी यहर में अरौंड किती उनकी इंकम बनती होगी तो गैस यह बैटता है भाई 9,78,38,000 मतलब नेक्स लेवल यार तो बस गैस फिलाल के वीडियो मितना है ताब वीडियो पसने है तो वीडियो को ला इसाग्राम फे भी फोलो कर सकते हो मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई